students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं बेटा आपके 27 नंबर की Worksheet के बारे में, social science की, और ये जो है सेवन्थ क्लास की है और आज की डेट क्या है 3/11/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस Worksheet को चालू करने से पहले बच्चों बता दूं कि लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट हमने कर दिया है। अगर आप कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करके विन करना चाहते हो बहुत सारे प्राइजेस को, कर लो वीडियो को लाइक, चैनल को कर लो subscribe और फुल वीडियो को वॉच करते हुए क्या है कमेंट जरूर करना और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना। एक बात और बेटा बता दूं कि राइटिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए कमेंट में बताइएगा, हम आपको लिंक देंगे, वहां से आप क्या हो जाएंगे, ज्वाइन हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं बच्चों इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है बेटा मुगल एम्पायर के बारे में। The main source of income available to Mughal ruler was tax producing for the prevently. कहने का मतलब है जो मेन सोर्स था मुगल्स का कमाई का वो क्या था कि जो टैक्स जो थे किसानों से लेना, वो उनका मेन जो था सोर्स था टैक्स कलेक्ट करने का। In the most place the peasant paid, जो टैक्स किसान पेड करते थे अपना, वो किसको करते थे, जो रूलर हुआ करते थे, यानी जो ज़मींदार हुआ करते थे वहाँ के, ठीक है, या फिर हेड जो हुआ करते थे या लोकल चीफ्स जो हुआ करते थे उनको दिया करते थे। इसके बाद क्या है, जो यहाँ पर मुगल है, Mughal used one word term zamindar to describe the, ठीक है, इंटरमीडिएट, जो बीच में जितने लोग भी उस तक टैक्स पहुंचाते थे, चाहे वो विलेज का हेड हो, चाहे वो चीफ टैन पावर जो पावरफुल जो मुखिया हो, ठीक है, ये दोनों में से कोई भी हो, इन दोनों के लिए क्या है, ये ज़मींदार शब्द का प्रयोग करते थे। आगे देखिए क्या बोला गया है, आगे इसमें देखिए बोला गया है the Akbar revenue minister Todarmal create a carefully survey of crop wild price and area collected for 10 years. ठीक है, इसने क्या करा, ये 10 साल के लिए टोडरमल इनका जो है रेवेन्यू मिनिस्टर रहा और इसने एक लिस्ट तैयार करी जिसमें क्रॉप्स के प्राइसेस को निर्धारित करा जाता था, उस एरिया में कल्टिवेटेड जो टैक्स होता था उसको निर्धारित करते थे। इसी डाटा के बेसिस पर, इसी डाटा के बेसिस पर टैक्स क्या है फिक्स्ड कर दिया गया था हर क्रॉप के कैश प्राइस पर। ठीक है, which provisions to divide into the revenue, और सभी प्रोविजंस को उनके रेवेन्यू सर्कल्स में डिवाइड करा गया था और शेड्यूल करा गया था रेट को, ठीक है, किसी एक इंडिविजुअल क्रॉप पर, जिसे हम इस पूरे सिस्टम को, हम रेवेन्यू सिस्टम को क्या बोलते थे, जबाट बोलते थे। ठीक है, इसके बाद क्या है, Jabat system was the prevalently in those areas, कुछ एरियाज में बहुत ज़्यादा फेमस था, मुगल एडमिनिस्ट्रेटिव एरियाज कुछ थे जहाँ बहुत ज़्यादा फेमस था और बहुत ही ज़्यादा क्या है वहाँ पर could be सर्वे, जहाँ पर क्या है मुगल निरीक्षण कर सकती थी, वहाँ तक बहुत ज़्यादा फेमस था और कीप वेरी केयरफुली काउंटेंट, और उसे बहुत ही केयरफुली काउंट भी कर सकती थी। पर कुछ एरिया ऐसे थे जैसे गुजरात हो गया, बंगाल, वहाँ तक वो पहुँच नहीं पाते थे, that's why वहाँ पर ये सिस्टम लागू भी नहीं करा गया था। In some areas zamindar execute a great deal power the explosion by the Mughals and administrative would be drive to them. इसके बाद क्या बोला गया, some zamindars are prevent to some caste and eligibles Mughal authorities. इसके बाद बोला गया है these prevent revolt challenges the stability Mughal empire from the head to the seventeen century. आगे देखिए क्या बोला गया इसमें, इसमें बोला गया है what was the major source of income of Mughal empire. तो बेटा यहाँ पर आपको क्या है ऊपर आंसर मिल जाएगा, ये क्या हो जाएगा बेटा आंसर नंबर 1 हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है what was the role of the zamindar in Mughal empire. जो जमींदार हुआ करते थे उनका क्या रोल हुआ करता था मुगल एम्पायर में। तो ये क्या है बेटा, आपको देखो यहाँ पर दो बॉक्स लिखने पड़ेंगे। पहला बॉक्स ये, इसको पूरा आप आंसर नंबर 2 में लिखोगे। इसको लिखने के बाद बेटा आप आ जाओगे इसी के नीचे वाले बॉक्स में। ठीक है, इस पूरे बॉक्स को भी आंसर नंबर 2 में लिखोगे, दोनों बॉक्सेस को मिलाकर आप आंसर नंबर 2 बनाओगे। इसके बाद क्या बोला गया है, इसके बाद बोला गया what was the name of the revenue minister of Akbar. Akbar के रेवेन्यू मिनिस्टर का क्या नाम था बेटा, तो यहाँ पर देखो क्या लिखा है, टोडरमल। ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका आंसर नंबर 3 हो जाएगा, बस इतना लिख देना। ठीक है, या ये यूँ लिख देना आप, मैं बताऊँ यहाँ से पूरा उठाना इतना लिख देना, बस ये आंसर ठीक 3 हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या दिया गया है। अगला प्रश्न दिया गया है what do you understand by the word of Jabat. Jabat word से आप क्या समझते हो। ठीक है, तो आप देखो यहाँ पर क्या लिख दोगे, यहाँ से पूरा यहाँ तक ये जो है आंसर नंबर 4 हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न बोला गया what was the Jabat system more prevalent, यानी कहाँ पर सबसे ज़्यादा जबात सिस्टम प्रिवेलेंट था। तो ये पूरा जो पैराग्राफ है ये इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर 5। आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है, यही होती है समाप्त। बच्चों आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। धन्यवाद प्यारे बच्चों।